जी हाँ, आप देख रहे हैं आईपीओ कॉर्नर। यहाँ ET Now Swadesh पे एक बहुत खास बातचीत लेके आए हैं हम। ये कंपनी जो है एक खालिस स्वदेशी कंपनी है। कंपनी का नाम है RR Kabel और RR Kabel का IPO जो है वो आने ही वाला है, लॉन्च हो रहा है। इस कंपनी में खास क्या है और कंपनी की ग्रोथ यहाँ से कैसे लग रही है, आपने सबने देखा है। हम सब यहाँ पे दिन भर बात करते हैं कैसे wires and cable segment, FMEG segment की वजह से बहुत ज़बरदस्त ग्रोथ हमने देखी है। KEI, आप बात करिए फिलोनेक्स, आप बात कर लीजिए यूनिवर्सल केबल, आप बात कर लीजिए कुछ और कंपेरेटर्स की भी, पॉलीकैब वगैरह, पूरे स्पेस ने ग्रोथ देखी है। ये कंपनी भी टॉप फाइव कंपनीज में से है और अब जो IPO लेके आ रहे हैं उसमें आपको पैसा लगाना चाहिए नहीं लगाना चाहिए, मैनेजमेंट कमेंट्री क्या कहती है आगे वाले आने वाले समय में, ये सारी बातें हम करेंगे। हमारे साथ shree gopal kabra जी हैं और हमारे साथ जैन साहब हैं जो CFO हैं और कंपनी के साथ लंबे समय से जुड़े हुए हैं। काबरा साहब और जैन साहब, आप दोनों का स्वागत है, बहुत शुक्रिया। आज हमारे पड़ोसी भी हैं यहाँ पे कमला मिल में, तो अच्छा लग रहा है आपसे मिलके। लेकिन सबसे पहले कि हम बिजनेस की बात करें, आ, मैं ये जानना चाहूँगा कि हमारी कंपनी का नाम RR Kabel, ये मैच कभी हम कंफ्यूज जाते हैं कि ये केबल इसको बोलें या काबिल बोलें, ये ये नाम आपने कैसे रखा?
देखिए, जब हमने बिजनेस शुरू किया तो हमारी फैमिली कोई बैकग्राउंड नहीं था इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्रीज में। हमारा एक बिजनेस था वाइंडिंग वायर का, तो समझो एक हज़ार दुकान होती है इलेक्ट्रिकल की, तो मुश्किल से दो दुकान उस बिजनेस की होती है, तो कोई बैकग्राउंड नहीं था, नंबर वन। नंबर टू, हमने उस टाइम पे सारी टेक्नोलॉजी यूरोप से ली थी और इस कंपनी का जब हमने स्थापना की और चालू कर करने का, we had a vision कि हमको लॉन्ग टर्म में, मीडियम टर्म से लॉन्ग टर्म में इस ब्रांड को न केवल इंडिया में लेकिन ग्लोबली इसका ब्रांड बनाना है। इसलिए आप देखेंगे तो हम लोग को तो जर्मनी में इसको काबिल बोलते हैं। कुछ लोगों को लगता है कि हम काबरा हैं और इलेक्ट्रिकल का काबिल किया होगा, पर ये बात उस टाइम ध्यान में नहीं, आजकल कई लोगों ने मीडिया में पूछा, ध्यान में आया कि शायद ये बात भी इसका होता है, पर काबिल चूँकि जर्मनी में है और हम सभी जानते हैं कि जर्मनी की क्वालिटी वर्ल्ड में सबसे बेस्ट गिनी जाती है, तो we thought कि एक अपना राइट स्ट्रेटेजी है, इसके कारण से हमको होगा।
ओके, ठीक है, ये आपने अच्छा एक्सप्लेन किया कि जर्मन में केबल को काबिल बोलते हैं, इसलिए आपने जर्मन टेक्नोलॉजी भी ली थी। तो ये एम्फेसाइज करने के लिए कि हम बहुत हाई क्वालिटी काम करेंगे, हमने इसका नाम RR Kabel रख दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं और कारोबार की बात करते हैं। आ, आपके सारे कंपेरेटर्स और पीयर्स मैं कहूँगा आपके सेक्टर में बहुत ज़बरदस्त ग्रोथ दिखा रहे हैं और हमने भी आपका जो आरएचपी देखा तो पिछले कुछ सालों में अच्छी टेलविंड दिखाई दी। अब ऐसे कौन से ट्रिगर्स हमें दिखते हैं, कौन से वजहों की वजह से इस स्पेस में अच्छी ग्रोथ का वातावरण बना रहेगा और आपकी कंपनी को भी इसका हाई ग्रोथ का वातावरण का फायदा मिलेगा नेक्स्ट तीन से पाँच साल?
देखिए, पहली बात पूरा का पूरा चेंज हो रहा है।
From fossil fuel to green की जर्नी जो है, यानी पहले जो पावर का जो पावर जनरेशन से पावर का यूज़ करने का तरीका, पावर की क्वालिटी, ये पूरा का पूरा भारत में नहीं पूरे विश्व में चेंज हो रहा है।
ट्रांजिशन।
तो क्या पहले हम सोच सकते थे कि समझो हम बम्बई बैठे हैं कि हमको कोई नागपुर से पावर यहाँ आ जाएगा, नहीं आता, बाजू से आता था। अब ये हो रहा है, फिर बाद में शुरू हुआ सोलर के यहाँ से एक से दूसरे हो गया। अब सरकार जिस ढंग से काम कर रही है, बात चले अंडमान निकोबार से सिंगापुर पावर देंगे, अब नई बात चल रही है हम बम्बई इंडिया से दुबई देंगे, दुबई से यूरोप जाएगा। तो from one state to one state was, inter state was difficult.
हम्म।
उसको हम पूरी यानी एक कंट्री से दूसरी कंट्री, एक कंट्री से दूसरी कंट्री, ये हमारा एक पावर का जो शिफ्ट हुआ नंबर वन। दूसरा जैसे ईवी व्हीकल जो आई है, ईवी व्हीकल में जो खुद में एक केबल लगता है वो एक अलग है, लेकिन ईवी केबल के चार्जिंग में जो लगता है केबल वो एक शुरुआत है, बिगिनिंग है।
हम्म। हम्म
सर देखो ये, ये सारी जर्नी चल रही है ना, लैंडलाइन टू मोबाइल वाली जर्नी चल रही है, समझिए। तो ये पूरा का पूरा शिफ्ट हो रहा है। तो अगर समझिए आज कोई कमर्शियल कॉम्प्लेक्स है और उसमें 400 गाड़ी अगर ईवी चार्जिंग करने से उसको पूरा केबल चेंज करना पड़ेगा। तो केबल की जो शुरुआत है चेंज पूरा होगा।
सही बात है।
हाउसिंग सेक्टर बढ़िया काम कर रहा है, इंफ्रा पे फोकस बहुत बड़ा है। अब ये किसको लगता है कि ये पीक चल रहा है, वो मन में आता है कि भाई इंफ्रा में भी पीक हो गया, हाउसिंग सेक्टर में जो तीन साल से जिस ढंग से डिमांड चली बढ़िया। लेकिन हाउसिंग सेक्टर में भी आपको बताना चाहता हूँ, ये जो कमर्शियल स्पेस है इसमें सिर्फ चालीस टका ही जो वायर एंड केबल है वो नए प्रोजेक्ट में जाता है, बाकी सिक्सटी परसेंट रिनोवेशन में जाता है। तो रिनोवेशन की जर्नी ये अपने आप में चल रही है।
हम्म।
फिर दूसरा अगर देखेंगे तो स्पेस जो है रेसिडेंशियल में है, जो मेरी एज के जो लोग हैं, समझो हम लोग ने पचास पचपन की उम्र में घर कभी लिया होगा समझो, आज की तारीख में सैंतीस साल की उम्र में लोग घर ले रहे हैं, तो ये शिफ्ट हो रहा है फ्रॉम रूरल टू अर्बन की जो जर्नी चल रही है उसको भी आप रोक नहीं पाएंगे।
हाँ। जी।
और जो इंडिया में जिस ढंग का लोगों में एस्पिरेशन लेवल हुआ है, aspiration level is very high now and we are also moving from ये जो सेविंग इकोनॉमी से स्पेंडिंग इकोनॉमी जा रहे हैं।
हम्म। ji. हम्म।
तो हर जगह देखेंगे अगर सबसे थोड़ा थोड़ा अगर लेते हैं, सेविंग टू अपना स्पेंडिंग इकोनॉमी चल गया, रूरल टू अर्बन की बात चल गई, रिनोवेशन में ग्रोथ हो गया, तो ग्रोथ is unstoppable.
क्या बात है, ग्रोथ इज अनस्टॉपेबल। अब हम कमाने की बात करते हैं, प्रॉफिट की बात करते हैं। जैन साहब, आप पूरी बुक संभालते हैं कंपनी की और आप हर ऐसे जगहों पे ध्यान देते हैं जहां एक्स्ट्रा कमाया जा सके। ब्रांड आपका बहुत मजबूत बन गया और ग्रोथ जैसे काबरा साहब बता ही रहे। मुझे बताइए कौन से ऐसे लीवर्स हैं कंपनी के पास जिसमें प्रॉफिटेबिलिटी को सपोर्ट मिलेगा आगे आने वाले सालों में?
तो अगर हम देखें तो पिछले तीन सालों में हमारा एडवर्टाइजिंग एंड सेल्स प्रमोशन पे बहुत ज़्यादा खर्चा है, ये इंडस्ट्री के एवरेज से डबल है।
हम्म।
और इसके पीछे रीज़न ये है कि हमने इलेक्ट्रिशियन का जो नेटवर्क है और रिटेलर का नेटवर्क है, आज एक बहुत बड़ा नेटवर्क खड़ा किया है और उसमें भी पूरा डिजिटल है।
हम्म।
तो आज मुझे बताते हुए बहुत खुशी होती है कि हमारे करीब करीब तीन लाख रजिस्टर्ड इलेक्ट्रिशियंस हैं, एक लाख से ज़्यादा रिटेलर्स हैं।
हम्म।
तो इस तरह की ग्रोथ के लिए हमने काफ़ी स्पेंड किया है और इसको देखते हुए जब इन, इस एक इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार हो गया, एक बेस तैयार हो गया, तो हम उस तरह से काफ़ी अच्छा ग्रोथ के टेरिटरी में काम करना चाहते हैं।
हम्म। हम्म। ये आपने कितने लाख इलेक्ट्रिशियन के साथ कैसे आपने एक नेटवर्क बनाया? क्योंकि मैं देख रहा था कि कुछ और कंपनीज जो हैं, पिडलाइट और एशियन पेंट भी इस तरीके से क्लोजली काम करती हैं अपने जो सर्विस प्रोवाइडर्स हैं उनके साथ। आपने एक लाख का कैसे, मतलब लाखों में कैसे चली गई आपकी काउंट?
तीन लाख।
काबरा साहब आप बताएं।
इसमें क्या है कि देखो डिफरेंट ये है कि बाकी लोगों में हम हम लोग शुरू से मार्केटिंग ड्रिवन कंपनी है। अगर आप देखेंगे हमारा इतिहास भी, हमने पहले साल कंपनी चलाई तो सर सौ व्यक्ति मार्केटिंग में थे, hundred people in very first year ninety nine में।
हम्म हम्म
और हमारा पहले महीने का सेल था आठ लाख रुपया और बारह महीने का सेल था सवा करोड़ रुपया। क्योंकि सर न बैकग्राउंड था ना इसको, क्योंकि ये पूरी जर्नी हमको पार करनी थी। हमने जर्नी पार की unorganise to organise, organise to brand, और अब जो इसकी आगे की जर्नी जो मैं बताता हूँ आपको वो सबसे डिफिकल्ट है।
hmm
ये सभी इंडस्ट्री के लिए होने वाला है कि ब्रांड टू ट्रस्टेड ब्रांड। तो ट्रस्टेड ब्रांड की जर्नी अगर आप क्वालिटी पे स्पेंड करने से या उससे नहीं होगा, वास्तव में आपको आपकी क्वालिटी फोकस करना पड़ता है।
ओके
हमारी जैसे कंपनी फॉर एग्जांपल हमारा 35 इंटरनेशनल अप्रूवल है सर, एकमात्र कंपनी है 35 इंटरनेशनल। ये मैं आपको वायर केबल को छोड़िए, कौन से सेक्टर में आपके कितनी कंपनियों के पास हिंदुस्तान में 35 इंटरनेशनल अप्रूवल है सर।
ओके
हमारा एक्सपोर्ट जो होता है पूरा हमारे खुद के ब्रांड से हम करते हैं 92% और डेवलप वर्ल्ड में करते हैं। तो how many companies in India not only this sector जिन्होंने पैंसठ तिरसठ कंट्री में अपना खुद का ब्रांड क्रिएट किया?
जी। तो आपने जो बात कही कि यहाँ से ग्रोथ फोकस का कंपनी का रहेगा इंटरनेशनल जाने का, नहीं ऑब्वियसली बाकी सब भी रहेगा बट वहाँ भी रहेगा।
नहीं सभी।
अभी क्या मिक्स है हमारा रेवेन्यू मिक्स और कैसे बदल सकता, कैसे बढ़ सकता है आगे चल के?
हाँ, अभी रेवेन्यू मिक्स जो है एज अ कंपनी तो बताता हूँ कि total 88% वायर एंड केबल है और 12% एफ एम ई जी है।
हम्म
और अभी वायर ऐसे कहते हैं तो छियासठ percent domestic wire and cable, 22% export of wire and cable और 12%। तो अगर कंपनी में देखते हैं तो बाईस टका हुआ, खाली वायर एंड केबल सेक्टर में देखते हैं तो हमारा पच्चीस टका हमारा एक्सपोर्ट हुआ।
हम्म जैन साहब जो हम पब्लिक इशू लेके आ रहे हैं दो हज़ार करोड़ का, इस दो हज़ार करोड़ का ब्रेकअप क्या है?
सर इसमें से ये 1962 करोड़ का जो है, इसमें से 180 करोड़ जो है वो कंपनी का फ्रेश इश्यू है और बाकी का OFS है।
हम्म ठीक है।
तो ये जो 180 करोड़ जो है इसमें से 136 करोड़ जो है हम हमारे जो करंट डेट्स हैं उसको रीपे में यूज करेंगे और बाकी का जनरल कॉर्पोरेट पर्पज़, और बाकी जो सेकेंडरीज है उसमें जो एक हमारे पी इन्वेस्टर्स हैं वो अपना मेजोरिटी शेयर्स एग्जिट कर रहे हैं।
हम्म हम्म और प्रमोटर फैमिली?
इसमें से एक थोड़ा सा हिस्सा है करीब दो, दो परसेंट के करीब प्रमोटर फैमिली कर रही है, दो परसेंट ग्रुप कंपनीज कर रही है।
हम्म ओके ग्रेट। अच्छा आगे जाने के लिए मुझे पता है कि आप बहुत ज़्यादा फॉरवर्ड लुकिंग नहीं बता सकते, लेकिन स्ट्रेटेजिक फोकस के एरियाज अगले क्वार्टर अगले साल के नहीं, बट अगर मैं दो से तीन साल का व्यू लगाऊं काबरा साहब, तो कंपनी का फोकस तीन साल का व्यू लेके कौन से तीन चार चीज़ों पे आप ध्यान देने वाले हैं?
नहीं, फोकस एक ऐसा है कि वायर है, केबल है और एफ एम ई जी तीनों में है, डोमेस्टिक एक्सपोर्ट तीनों है। अभी आज हमारा देखेंगे एवरेज अगर हम देखते हैं तो वायर एंड केबल में होना है सेवेंटी थर्टी एवरेज इंडिया का, इस बाकी सबका हमारा है सेवेंटी थर्टी, तो नेचुरली जिसमें कम है उसमें ज़्यादा होगा, सिंपल।
हम्म बढ़ाएंगे। क्या बात है, बहुत बढ़िया। ठीक है काबरा साहब, जैन साहब, हमारे स्टूडियोज में आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और अब आपसे लगातार बातचीत होती रहेगी क्योंकि अब लिस्टेड कंपनी बन जाएंगे तो क्वार्टरली नंबर्स पे आपसे हमारी बातचीत चलती रहेगी।
Thank you.
आ, ये थे मैनेजमेंट RR Kabel के, बता रहे थे कि किस तरीके से फोकस रहेगा कंपनी का, यहाँ से उनका पब्लिक इशू चल रहा है। आप ध्यान से इनकी ग्रोथ स्ट्रेटेजी और वैल्यूएशंस को एनालाइज करिए और अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र के साथ डिस्कस करिए कि इसमें पैसा लगाया जाए।